हाग आटवा वेध्य प्रसाद कुम करनी सर या बज्दल मार्गदर्शन करना रहत में सराना विनंती करतो कि सरानी सुरुवात करागी अंद न्याक गणा अधीशो गणा अधीशो विद्या निधर विनाय कहा कार्यारं पे सदा दसमें गणे शाय नमोगिवा अमने फिश्ली बार उदर वेद्धर की सामान्य चिकिसा सुत्र था श्रोक करमंग 61 दो शाह आती मातर ऊपचया श्टोमारग निरोदना संभवति उदरम तसमा नित्यमे व विरेजा ये देका था कि ये उदर का सामान्ये चिकिसा सुत्र है तो हर एक परकार की उदर में किस प्रकार की चिकिसा दी जा सकती है, वाट इस दी बेसिक प्रिंसिपल अप दे ट्रेट्मेंट, नित्य में वा विरेच के, यह नित्य विरेचन का आर्थ क्या है, वो भी हमने पिछली बार देखा था, डेली विरेचन देना है, या रुगन का बल देखे, एक दिन के बाद, दो दिन का ग्याब देकर या विरेचन दे सकते हो, तो फिर हमने ये भी उस संधर्म में देखा था, ये विरेचन किस से दिना है, तो ठीक है, तो डिपरेंट आइंट्स ओप विरेचन योग थे, उसमें सरवस्रेक्ट योग कोट सा था, वो भी हमने देखा था, इसी अध्याइ में जो श्लोक करमांका 172 है, एरेंडस नेहा की जो प्रशस्ति बताई है, वो हमने देखे थी, और वो एरेंडस नेहा की सुपरकार से देना है, स्वा उश्र युक्तम, जो अनुबंधी दोश है, पित, कफ या फिर वात उस दोश का विचार करते हुए, उस-उस दोशगन दवाईयों के साथ, फिर गोदुग्द या और इरेंडस नेहा, गोमुत्र और इरेंडस नेहा, त्रीफला और इरेंडस नेहा, इस प्रकार की रचना करते हुए, झाल के उस उदर रोगे को वरेचन का योग देना चाहिए यह हमने देखा था है और और एक वीजह हमने पिछले बार देखा था कि यह वीरेचन करते समय रुग्ण का आहार किस प्रकार का होना चाहिए तो दुग्दपान के जो प्रशस्ति उदर में बता ही है वो हमने देखिती गोदुग्दपान भी है माहिष्य पान भी है अगर नहीं मिल रहा है तो कारभ पयाहा कारभ पयाहा तो प्यादी प्रत्य निक्षी बताया तो गोदुग्दपान भी है तो इस प्रकार से उनने दुग्दपान के प्रशस्ति बताया तो इस दुग्दपान के संदर्भ में उनने एक विषय एक श्लोक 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 नमबर 62 में बताया था शुद्धम संस्रुजन चक्षिरम बलार्थम पाये तुतम प्राकुत्कलेशात निवर्द्यम चबले लब्दे करमात वयाः क्या कहता हूने ने शुद्धम याने संशोदन होने के बाद संस्रुजन का मतलब क्या है संशोदन होने के बाद और संसर्जन करम होने के बाद, तो संसर्जन भी हुआ है और संसर्जन करम भी हुआ है, तो उस व्यक्ति को तम, तम यानि उस उदर रुग्ण को बलारथम बलप्राप्ति के लिए शीरम पाए, गोदुग्णपान देना चाहिए। तो यह विशय की व्याप्ति हम इस प्रकार से बढ़ा सत्ते हैं कि जो जो अपतर पंजन्या दिर्ग काला अनुपंदी व्यादी हमारी पास आते हैं। जैसे जीरन मात व्यादी की अवस्ता है, जैसे सीए मेटस्रेसिस की अवस्ता है, जैसे सीकेडी की अवस्ता है, जैसे जीरन एटोइमिन डिसीज की मात प्रधान अवस्ता है, तो ऐसे विभिन्न आवस्ता लेकर अगर रुगण आमारे पास आता है तो इस प्रकार के रुगण में इस प्रकार की आहार योजना हम कर सकते हैं तो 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 इन सभी आवस्ताओं में अगर हमारा निदान ये हो गया कि ये निरूपस्तंबित वात है ये तो उपस्तंबित नहीं चेंडी निरुपस्तम्भोत प्रदान कंडीशन में गालार्ख्म क्षीरं पाए विस्तार जो है तो हम अन्य सभी प्रदान कंडीशन . कर सकते हैं आगे सुछ में बताया बलेलभथे और बलप्रापती होने के बाद बलेलभथे उत्कलेश अधस्पराग और उत्कलेश होने से पर्वग वदूदपान इतना सेवन किया और उसे उत्कलेश होने लगा उसका नोशिया होगे तो क्या करना है उत्कले शाथप्राइख करमाथ पयाहा निवर्थ्यम फ्रत करना है तो पिर गोदुग्द आप सिर्प दे रहे हैं तो गोदुग्द और राइस दे दो गोदुग्द और ज्वारी की रोटी दे दो और धिरे धिरे ग्रेजुली ग्रेजुली उसको डायट क्याप शिप्ट होने तक उसको गोदुगद का सेवन करने का विधान यहां पर है तो इसे संदर्व में और एक सुत्र आचार्यों ने हमको दिहा है कि अगर उसको उत्कलेश उत्पन हो गया गोदुगदता और उसको हम अभी डायट के शिप्ट करना हो तो उसका डायट किस प्रकार से देना चाहिए तो देखिए इसी अध्याय में श्लोक क्रमांग 165 जो है उसमें उनने लिका है आगिता नाम गवा मुत्रे पेज नंबर 499 आगिता नाम गवा मुत्रे सश्टिता नाम तंदुले जवागुं पयसा सिद्धा इब्रतामं भोजे नरव गवा मुत्रे घटना कि पना रवरों कि अध्या आगिता नरव मुत्रे सकाठे एगैं उस्टे सैंगर पमेश उसे नालाई इस उत्रनम गवा बेकाने लिए ह्या है इद रही ब्ही बाम पुत्रे नाम गवा मुत्र में फ्रकार का इभीता इज जो राइस है उस राइस को गुमुत्र की पाउना देखुआ है तो यह बाउना की शुपतार से देसे हैं जो राइस जो है जो है जो गुमुत्र से प्राइस आप लग सकते हो दूसरा प्रकार क्या हो गया? जो तंडूल है वो रुगन को कहें कि आप राइस बर गुमुत्र में भिगो के रखो और सुबह उठने के बाद वो गुमुत्र डिस्कारड करो और जो तंडूल बचा है उस तंडूल का आहार गेली उप्योग करो तो इस दो प्रकार से आप गवाम मुत्रे भावितानाम शष्टिकानाम तंडुलेही ये विदी का आचरण कर सकते हो तो गवाम मुत्रे भावितानाम शष्टिकानाम तंडुलेही तो पयसाम सिद्धाम यवागू तो जो गोमुतर से भावित ये तंदुल है उससे सिद्ध दूर सिद्ध यवागू आपकरो तो यवागू तयार करनी है पैसा सिथम गोदुग्द मिश्र करते हुए और नरम प्रकार्म प्रकामम वो प्रकामम भोजे तो उस रुग्ण के तुरुक्ति होने तक उसको इस गोमुतर से भावित जो तंदुल है उस तंदुल से क्या करना है दिखिये उस तंदुल का ओधन भी उन्होंने नहीं कहा हैं तो इसलिए वो प्रयोग सुरू करना है ये एशा होता हर जब हमारे बार में रहता है तो नहीं करपाता है ये所ुन थेचाड स्युखsters mêsक्ष करना डियुक्त करना हैं अभर हुठा था सबस्क्राइब जितने अन्य कल्प आए तो इसके उपर भी थोड़ा और चिंतन होना ज़रूरी है कि और किसलिए भूजेद देखे उने ने नीचे लिखा है उसके बाद क्या करना है उसी श्लोक में श्लोक नमबर 166-67 में विबेद इक्षुरसं चानू जठराणाम निवरुत्ये स्वम्स्वम्स्थानम प्रजन्ति एवं तथा पित्त कफा मिला ये जो गोमत्र भावित तंडुल से और पयसे सिद्ध कीउई यवागू है इसका सेवन किसले करना है जठराणाम निवरुत्ये इस प्रकार से करना है और ये सेवन करने के बाद ये जो यवागू है वो यवागू सेवन करने के बाद क्या करना है अनु याने क्या पश्चाद, लाटरोन तो पहले आप वो गोमुत्र सिद्ध तरंडुल से और बयसे सिद्ध की हुई यवागुदो वो देने के बाद इक्शुरसम पिबेद और ऐसा करने से क्या होता है तथा एवं पित्थ कफा अनिला स्वे स्थाने प्रजन दी ऐसा करने से पित्थ कफा अनिल जो है जो पिदोश है सरा आवाज एतना हलो आवाज एतना तो ऐसा करने से क्या होगा कि जो गोमुतर से सिद्ध की हुई तंडूल और उस से सिद्ध की हुई यवागुदो और उसके बाद इक्शुरस पीने से तथा एवम ऐसा करने से पित्थ कफा अनिला जो त्रिदोश है स्वेश्वे स्थाने वरजनती वो अपने अपने स्थान में चले जाते हैं स्थान का मतलब कुदका सुस्थान तो है भी और उसका मतलब शेस्थानम चुरुद्दिम चे दोशारां त्रिविदागती स्थान के शब्द का दूसरा एक आर्थ निकल सकता है होमियोस्टैसिस एक्विलिब्रियम इस्टैबलिश हो जाता है दोशों का स्थान शब्द का आर्थ एक लोकेशन तो है रुडा आर्थ से दूसरा अर्थ है equilibrium establish होना तो इससे equilibrium establish हो जाता है दोशों का जो रुति मातर दोश है उनका equilibrium establish हो जाता है इस प्रकार के आहारविदी से आगे वही आहारविदी के संदरबबे वो श्लोग करमांका 167 में आगे वो कहते हैं तब कि अगर एक condition है कि रुग्ण को गाड़ पुरीश उत्पन्न हुआ है तो अगर एक गाड़ पुरीश आवस्ता है तो इस गाड़ पुरीश आवस्ता में रुग्ण को किस प्रकार का आहार देना है गाड़ पुरीश ने क्या कि हार्ट स्टूल इसे आवस्ता है, उधर रुग्ण है आपने वीरेचन दे दिया, वीरेचन करने के बाद समसर्जन कर्मक करने के बाद आपने तुरुणं को गोदुगदा हर पे दिया, गोदुगदा है रखने के बाद उसकों अगर उठकलेश उठ्पन हुआ तो आप बात में इस आहर करते समय आगर रोगन को हार्ट स्टूल गाड़ पुरिशा या अवस्था उत्पन्द हो गई तो उस अवस्था के चिकिस्था किस प्रकार से करनी है तो देखिए इसे अद्ध्य में श्लोक कर्मंक 168 में वो क्या कहते हैं शाकम गाड़ पुरिशाय प्राइक बक्तम दापय शक्त ततो ठास्मये शितिलि पूत वर्चो दोशाय शास्टविर तो गाड़ पुरिशाय तो अगर Heart Stool है तो ऐसी आवस्था में प्राग बक्तम, तो बोजनपूरम जտनए अपान काल में गाणपूरिशाय तो ये क्या करना है तो ऐस्था में दापयत भिशब, तो प्राग बक्तम वो शाक जो है, वो शाक उस आवस्ता में, अपान काल के आवस्ता में, प्राग बक्ता आवस्ता में, वो रुगनों को देने हैं, तो किस प्रकार के शाक है, उसका वरणा, उन्हेंने स्लोक नमबर 167-168 में किया है, देखिए, शंकिनी, स्नुक्ति, उर्टि, दंति, चिरबिलवाद, पल्लवईः, तो इन प्रकार के शाकों का उप्यो, प्राग बक्त, गाड़ पुरिश अवस्ता में करना है, तो यह आवस्तिक की किसा हो गई, आवस्तिक आहार ची किसा हो, हर बार गाड़ पुरिश है, इसलिए गंदर वो अ करते की देना यह पुरूज सही नहीं है शाक भी दे सकते हैं वाप तो इस प्रकार की शाक प्राग पक्ता अवस्ता में रुबन को दो और यह ऐसा करने से क्या होता है आगे उने में लिखा शाकम काड़ पुरिशाय प्राग पक्तम दाबये शब ततो तस्मय शितिली भूतम वर्चो दोशाय शास्त्रवित और दध्यात भूतरितम शीरम दोश शेष हरम शिवम तो शास्त्रवित याने क्या शास्त्र जानने वाला वैद्य शास्त्रवित ततहा ततहा याने आप्टर रै उस शाक तेवन करने के बार अस्मई याने इस शितिली भूतम वर्च दोशाय आपने वो गाड़ पुरिश अवस्ता है तो उस गाड़ पुरिश अवस्ता में आपने उन उन शाकों का उपयों किया तो उन शाक परागबक बखता अवस्ता में देने से शितिल गूत वर्च दोष हो गए पहले वो गाड़ पुरिश अवस्ता में दे आप उस शितिल गूत वर्च दोष हो गए तो ऐसा हुने के बाद दोश शेष हरम, शेष दोश का हरण करने के लिए मुत्र युक्तम शिवं शिरम दद्या, तो फिर से एक बार गुमुत्र और गुप्षीर युक्त आहार अरुगण को देना चेजिए, तो इस परकार का अवस्थिक आहार योजना जो उदर में बताई है, वो भी इंपॉर्टन, तो विशेष कहा से चल रहा था, तो विशेष नित्यमेव विरेज ये, इस अवस्था से, इस सुत्र से चल रहा था, लेकिन, कई-कई बार क्या होता है, कि हम रुगण को डायरेक्ट विरेजन हम नहीं दे सकते, ऐसे भी कई-कई आवस्थाये हैं, जिस आवस्था में, उदर की आईसी कुछ आवस्थाये हैं, उस आवस्था में हमको मालूम है कि चलो ये उदर रुगण है, हमने निदान किया, हमको तो ये भी सुत्र मालूम है कि नित्य में वह विरेच है, अब इसको नित्य विरेचन करना है, लेकिन उसके लिए कुछ-कुछ राइडर्स आचार्योंने बताएं, उसके लिए कुछ-कुछ Contra-Indicated Condition आचार्योंने बताएं, तो आएसे कुछ Condition है, जिसमें आप from starting of day one, meditation उत्पनना होंगी, तो आइसे कुछ आवस्ताएं हैं, उस आवस्ता में, रुग्ण का निता, उदार, उदर होने के बाद भी, आप उसको from day one, विरेचन योजन नहीं कर सकते, तो ऐसे कुछ-कुछ आवस्ता है, उसका वर्णन, श्लोक क्रमांक 111 में उनने किया है, one, one, one तो पूप्या केते हैं दिखिए, एक नमबर 497, रुक्षा नाम पहुवार्णा नाम, तथा संशो दनार्थि नाम, दीपनी यानी सरपीशी, चठराग नानी चचक्ष में, तो इन ऐसे आवस्ताओं में कौनसी रुक्षा नाम, तो रुक्ष प्रधान कंडिशन है, रुक्ष प्रधान रुग्ण है, बहु वाता नाम, वात का प्राधान्य है, तथा संशो दनार्थि नाम, तो जहां पे शोधन करना आप एचीत है, दिखिए, वात प्राधान्य है, फिर भी जहां पे बहुदूश आवस्ता है, ऐसे अगर आवस्ता है, तो दीपनी यानी सरपीशी, जटराग नानी चक्ष में, तो ऐसे आवस्ताओं में, डायरेक्टली विरेचन शुरू करने से पहले, गृत्पान देना आवश्यक है, तो यह थोड़ा सा अलग मिशे हो गया, नित्यमेव विरेचे तो हर बार ठीक है, लेकिन उसके लिए कुछ-कुछ, एक एक एक्सेप्शनल कंडिशन उन्होंने ब दीपनियानी सरपीशी, जठरागनानी चक्ष्म है, तो पहले यह दीपनिया सरपी देने के बाद, गृग्णा अगर सुस्निक्द हो जाता है, तो वो सुस्निक्द हावस्ता में फिर विरेचन देना है, डायरेक्टली विरेचन अगर आप उस हावस्ता में देगे, तो शा इसलिए आप ऐसी अवस्था में पहले दीपनियानी सरपीशी देदो और ये दीपनिये सरपीश देने के बार आप बाद में विर्णेचन योग देदो तो ये आलेक अपरोच हो गया तभी इसी प्रकार का सुत्र वागबट अचारे जिने बता हैं वागबट चिकित सहस्तान के पंद्रव व्याद्याय में लेकिन उन्होंने क्या है कि उन्होंने दीपनिये ये शब्द वहां पे नहीं यूज किया है उन्हें सिर्पीशी दाप प्रियोग करो ऐसा उन्हें वहां पे आदेश दिया है तो ये चरक सुत्र का अध्यान करने के बाद हमको पता चलता है कि दीपनिये शब्द इंपोर्टन है दीपनिये द्रग्यों से संयुक्त किया हुआ गुर्द ही इस आवस्था में रुग्ण को देना चाहिए तो फिर सवाल उत्पन होता है ऐसे कौन-कौन से गुर्द है चलो आपने कहा कि हमने ये सावस्था का निदान इस परकार से किया रुप्ष भहुवात सोंशोदन अरथी ऐसा रुग्ण है तो इसको किस परकार के हम दीपनिये गुर्द दे सकते हैं विरेशन करने से पहले तो उसका वर्णन आगे स्लोक करमांक 112.13 में आता है तो इसको करमांक 112.13 में परकार के दीपनिये गुर्द का वर्णन किया है तो ये पंचकोल गुर्द ये गुर्द है जो दीपनिये गुर्द है और जो रुक्षब हुआ ऐसे अगर कंडिशन है तो इस कंडिशन में आप सबसे पहले ये पंचकोल गुर्द का प्रयोग करोगे और बात में रुबन को विरेशन दोगे तो उन्हेंने आप्शन दिये आपको उसमें से एक आप्शन है पंचकोल गुर्द का देखिए प्रस्तम सर्पिशाह पचेद। तो उन्हें देखिए ये पंचकोल गुर्द का प्रणन यहां पे किया है तो ये जो पिप्पली पिप्पली मूल चव्वी चित्रक नाग रही ही सक्षाह रही ही अर्दपली कई ही कल कई ही तो ये जो पिप्पली पिप्पली मूल चव्वी चित्रक पर्शुंठी ये जो क है यह उसको-पन्चकोमल द्वाया है शुस्क्षर के साथ इतने मीकलनी है अरदपल अरदपली कर इας ही मात्रह में लेनी है तो यह कलक़ द्वाया है इनका कलक करना कलक इस साथ किसे इस की अदॉर्ण करने के लिए हम आखर आखर जो है जो है दर्शमूलot उसका लेना और ददिमंड आड़को पेतनम और यह जो दीपनिय उसका गुंदर्म है वह बढ़ाने के लिए वहां में और एक द्रव एड़ किया है वो जो है ददिमंड वो ददिमंड भी एक आड़क मात्रा में लेना है और सरपिशामांद भी प्रस्थम और उसमें गुर्थ जो है वो दो प्रस्था आड़क करके उससे वो गुर्थ सिद्ध करना है तो ऐसा अगर गुर्थ सिद्ध होता है तो उसको पंचकोल गुर्थ ऐसा कहते हैं और वो श्लोक करमांग के 111 क जो अवस्था है दीपनियानी सरपीशिक तोस अवस्था में ये पंचकोल गुर्द आप दे सकते हो तो देखिसे इसमें दडिमंद उन्होंने एड किया है इसमें क्षार उन्होंने एड़ किया है तो ये दीपन तो है ही उसके साथ साथ ये स्त्रोतो शोधन करने वाला गुर्थ है इसमें पंचकोल, क्षार, ददी, मंद, ऐसे उशन तीखन दवाईया है तो इसके कारण ये पंचकोल गुर्थ आप प्रोतो शोधन करने के लिए दीपन ये गुर्थ इस प्रकार से संशोधन पूर्व इस रुगण को आप दे सकते हो इसे संदर्ब में उन्हें और एक प्रकार के दीपन ये सरपी का हुले एक नीचे किया है श्लोक करमांकर 115 में और आभी तेके लिए जो पंचकोल गुर्थ है उसकी उन्हेंने फलशूर्थ पी वहाँ पर बताई है ददिमंदार को पेतम ततसर पी जटरा पहम ये उदर रोक हरन करता है तो ये वातज जो शूथ है उस वातज शूथ की अवस्था में वातपरदान गिश्थंब की अवस्था में वातपरदान गुल्मा और अर्श में ये गाधी प्रतेनी का गुर्थ हो सकता है तो ऐसे आवस्था में भी आप इस पंच कोल गुर्थ योज ना कर सकते हैं और ये इसमें कुछ जा कहते हैं उसको रेयर दवाईया नहीं है साथ सिंपल दवाईया है तो इस सिंपल मेडिसिन आप अपने क्लीनिक में भी तैयर कर सकते हैं और इसका उपयोग कर सकते हैं गुलमा अरशामसीज और नाशेट तो गुलमा की बहुत सारे मेडिसिन जो है गुलमा के बहुत सारे योग जो है वो अभी उदर में भी उप्यूक्तू होने वाले हैं। तो अगर आप गुल्मा की जिकिस्णा देखेंगे और उदर की जिकिस्णा देखेंगे वो लग्समाप पैरलल जाती है। interrupting की संपरप्ति और अधर इवेंट्स जो हैं वो दोनों ही कंडिशन में बहुत हद तक कॉमन हैं इसलिए गुल्म के योग भी आप उदर में यूज कर सकते हो और उदर के योग भी आप गुल्म में यूज कर सकते हो तो श्वयतु वा तविष्टंबं गुल्मा रशाउसी चनाशे इस प्रकार से एक पंचुकोल गुर्थ उनने दिया नीचे उनने नागर यमक नामका और एक दीपनिय गुर्थ वरणं किया है नागर त्रीफला प्रस्तम गुर्थ तैला तता अड़कम मस्तुना सादैत्वा एतत पिबेद सर्व उदरा पहम कपमार संबूते गुल्मेच एतत प्रशस्यते तो देखे ये जो नागर यमक याने क्या इसमें दो प्रकार के स्निह उनने यूज किये हैं कौन से दो प्रकार के स्निह है गुर्थ और तैला इसलिए इसको यमक का तो नागर यमक नाम का ये दीपनिय गुर्थ है इसमें क्या याड़किया है उनने इसमें नागर याने शुन्ठी और त्रीफला अभी आप ये जो नागर यमक नाम का गुर्थ जो है वो अगर आप वागबट चारे सी वागबट के चिके साफ्तान के पंद्रहों के अद्धे में देखेंगे तो उसमें आपको एक अलग पाड़बेत नजर आएगा अन्य सुत्र तो कॉमन ही है लेकिन यहाँ पे नागर त्रीफला के जगा पे वहाँ पे क्या लिखा है नागर त्रीफला वहाँ पे नागर तीन पल ऐसा लिखा है और चरकाशारे जी का जो सुत्र है उसमें नागर त्रीफला इसमें पल के जगा पे त्रीफला ऐसा लिखा तो यह भी और थोड़ी संशुदन की बात है कि वह पल है या फिर वह फल है लेकिन वागबट जो है वह नौवे शतिका होने के बाद और चरकाचारे जी को जो अच्छी प्रकार से जान सकता है वह वागबट ही है चरक को कोई अच्छी प्रकार के समझ पाया आए वह वागब पला इस प्रकार से होना चाहिए और शुनकी तीन पल मात्रा में होनी चाहिए और गुर्द तईल एक प्रस्थ और मस्तू जो है वह एक आढ़क मात्रा में होनी चाहिए तो यह नागराती यमक नाम का गुर्द है इस नागराती यमक में देखे उन्होंने मस्तू एड़ कि मस्तु यह ज्यादा उश्ण तिक्ष्ण दवाई है वह ज्यादा स्त्रोतो शोधन करने वाली दवाई है शुन्ती तो हमको मालम है वह आरुटी नाशक विवन्द नाशक अगनिमांद्य हर है लेकिन जो पहले हमने पंचुकोल गुर्द देखा था उसमें उद्धी मस्तु अ अगर दीपन की ज्यादा अपक्षा है तो अगरोध ज्यादा मात्रा में अगर है तो ऐसे अवस्ता में पंचुकोल गुर्द की जगह पे आप नागराती यमक का परियोग कर सकते हैं नीचे उन्हेंने और एक गुर्द दिया वो चित्रक गुर्द है श्लोक कर्मांक 116 में उन्हें लिखा है चित्रगुणे जले मुत्ते वीगुणे चित्रकात पले कलके सिद्धम गुर्द प्रस्तम सक्षारम जठरी पिपे चित्रकात पले चित्रक जो है वो एक पल लेना है उसका कलक करना है यवक्षार भी एक पल लेना है सक्षारम और चित्रगुणे जले मुत्र गुमुत्र जो है वो दो प्रस्त और जले जो है वो चार प्रस्त और घृत एक प्रस्त यह सब मिक्स करके उस घृत को सिद्ध करना है और इसके अवस्ता कोन से है? जथरी पिबेच ऐसा उनानी कहा है देख़े अभी इसमें चितरख है चृत्रख साक्षाथ अगनी है उसको कहते हैं वो तो तुति अगनीमानद के आवस्ता है वहां पे हम चितरख दे सकते हैं। देख़े इस गुर्टों की रचना उनाने किस प तो उसमें सुपरनेट्व डिगरी भी बढ़ जाती है शुन्टी से जाना अगनी दीफक चितरक है तो अगर ज्यादा स्त्रोतवरोद नहीं है तो आप शुन्टी जो नागरा की यमक है उसका उपयोग करो तो वहां पे आपको इस चितरक गुर्द का उपयोग करना चाहिए पाक्षाप चितरक के साथ और वहने चाहर और शार के साथ साथ गुमुतर भी अड़ किया देखिए तो इसका उसने तुछ इसका इसका इसके स्त्रोतो शोधन करने की कैपैसिती इसकी पोटन से कितनी बड़ी हो तो आपको अगर स्त्रोतो शोधन जाना अपेक्षित है तो अपेक्षित नहीं है तो आप उपर दिये हुए पंचकोल गुर्त या ती यमक इन दोनों गुर्तों में से कोई भी गुर्त आप प्रयोग में ला सकते हैं कई उनने निचे यमा दी गुर्त्त वह उर्णित किया है ये वकोल कुल गुर्तान अम पंचमूलल सेट सुरा सभी रकाभ्याम चसे लिशेत सुपो गो इसमें क्या है उन्हे कहा कि यमक अलों ट्रत शDDथ एक और कुलत्त का करना करना है और द्रवद्रव्य जो है वो पंचमूल कोहां था और इसमें सूरा और सव्वीर जो आस्थ कलपना है इनको उन्होंने एड़ किया है और इससे वो गुर्दर उन्होंने सिद्ध किया है तो इसमें यवकोल का कलक है और सूरा सव्वीर एड़ किया है जनरली गुर्दर का नाम जो रहता है तो उसमें से कलक जो द्रव्य है उस कलक द्रव्य से उस गुर्दर का नाम देने का प्रकात है तो गुर्दर क संकल पना में कौत से भी ज्यादा इंपोर्टन कलक है इसलिए चित्रक गुर्थ जब हम कहते हैं तो उसमें कलक चित्रक का रहता है यवकोलादी गुर्थ हम जब कहते हैं तो उसमें कलक यवकोल का रहता है पंचकोलादी गुर्थ जब हम कहते हैं तो उसमें कलक पंचकोलादी गुर्थ जब हम कहते हैं तो उसमें कलक गुर्थ और चौता यवकोलादी गुर्थ तो ये चान उप्षन उन्होंने आपको दिये हैं ये गुर्थ किसली दिये उन्होंने तो श्लोक क्रमांक 111 रुप्षा नाम भुवाता नाम तथा संचोतनार्थी नाम दीपनियानी सरपीशी जटरागनानी चीचप्ष में तो ऐ इसे आवस्था में रुप्षा बहुवात और संचोतनार्थी आवस्था में रुगण को डायरेक्टली आप विरेचन नहीं दे सकते तो उस विरेचन करने से पहले रुगण को दीपनिया सरपीशी देना है तो उसके लिए यह चार प्रकार के गुर्त आप उसका यूज कर सकते हो आप उसका एडमिनिस्ट्रेशन कर सकते हो तो इस प्रकार के चार प्रकार के गुर्त के एडमिनिस्ट्रेशन हो जाने के बाद क्या करना है तो देखिए वो श्लोक करमंग 118 में उन्होंने लिखा है ये भी ये निगधाय संजाते बले शांते चमारूते सस्ते दोशाशे दद्याद खल्पम दिश्टम विरे चनावनू तो ये भी ही यानि नहीं इन प्रकार के चार जो चतर विद्प स्नेः है तो इन प्रकार के छनेहों से स्निगधाय संजाते तो स्नेहन होने के बाद स्निगधाय संजाते अच्छ प्रकार से स्नेहन हो गया और क्या हो गया बले संजाते पले बले प्राप्ति हो गई शांते चमारुते जो वात प्रधान अवस्ता है उसमें वात का शमन हो गया एभी इस निकदाय शन्जाते बले शांते चमारुते और क्या आवस्ता उद्म अःध्पन हो गई सस्ट्रे दोषा चे की टीका देखे चकरपान जी ने क्या कहा है सस्ट्रे दोषा चे दोशे स्नेहेन विमक्त बंदान अत्वास त्रस्ते त्यार तहा जब आप इस दीपनिय गुर्तों से स्नेहन करते हो, तो उस स्नेहन से क्या हो जाता है? जो स्नेहन का मॉलिक्यूल है, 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 जो स्नेहन का मॉलिक्यूल ह कर देता है और इसी कारण जो एटैच्मेंट है दोशों की दोशों के मॉलिक्यूल की स्त्रोतस के साथ वो भी नश्ट हो जाती है और सस्त्रे दोशाशे विमुक्तबंदर रत्वां उनका एड़ेजन ही कम हो गया तो दोश फिर चलित हो गये तो ऐसी चलित दोशों की आवस्था जहाँ पर उत्पन्न हो जाती है किन कारण एवी स्निक्धाय तो इस प्रकार से उपर दिये हुए जो तीन या चार गुर्त है उनका अच्छी प्रकार से सेवन करने के बाद बलप्राप्ती तो होती है मारत शांती तो होती है लेकिन सबसे इंपॉर्टटन्ट चीज़ है कि सस्त्रे दोशा से दोश जो है वो अभी कोश्थ में चलित हो गए हैं और ऐसा होने के बड़ क्या करना है दद्द्द्याट कल्पम दिष्टम व्रेंचनम तो ऐसी आवस्था में अगे दद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द कल्पत स्थान में जो विरेचन के विभिन्न योग बताए है तो वो विभिन्न योगों का प्रयोग रुग्ण की परिक्षा करते हुए उसमें से वोई योगों का प्रयोग आपको करना है कौनसी आवस्ता में स्नेहपान पूर्ण हो गया बलप्राप्ती हो गई रुग्ण आप अभी विरेचन के वेग को सहन कर सकता है ऐसी आवस्ता उत्पन हो गई और सस्त्रे दोशा से दोश अभी विभुक्त बंधन इस आवस्ता में प्राप्त हो गए तो ऐसी आवस्ता में ही आपको रुग्ण को वो कल्प कल्प दिश्टम विरेचन कल्प स्थान में जो विरेचन कल्प है उनका सेवन करना चाहिए उनको रुग्ण को देना चाहिए तब अभी विरेचन कल्प देना है शुरुवत कैसे थी नित्य में वे विरेचन यह सामने सुत्रता यहां पर उसको एक्सेप्शन उन्हें बताया कि रुक्षानाम बहुवातानाम तथा संशोद नार्थिनाम दीपनियानी सरपीची चट्रागनानी प्रचक्ष में हैं और उसके बाद फिर कल्पो दिश्टम विरेचनम तो विरेचन इस आवस्था में रुगन को देना है अभी जो सुत्रकरम के 111 है कि चलो कि आपको रुक्ष प्रधान बात प्रधान बहुवाता वस्था होने के बावजूद ही बहुदोश आवस्था है ऐसी कंडिशन होने के बाद आप क्या करोगे कि आप दीपनिया सरपीड होगे और दीपनिया सरपीद एने के बाद उसको आप विरेच अनकल लेकिन कहीं कई पार क्या होता है कि लेकिन की कावस्था में आपके पास आता है कि अating का आप्सांप आप के पास आपस समय नहीं है कि दिपनी बुरुत दोगे छार दिन दोगे छा installed दिन दोगे वे सबनिय कि लग्षण देखो कि वह सुस्निक्द हुआ है क्या उसको बलप्राप्ति हुई है क्या और बाद में फिर आप उसको विरेचन कल्प दोगे इस अवस्थां तक रुगने किया समय अत्तेक अवस्था में नहीं रहता अन्य जंडरल अवस्था है तो ठीक है लेकिन अगर अत्तेक अवस्था है तो उस अत्तेक अवस्था में आपके पास इतना समय नहीं है तो फिर क्या करना है तो उब अगर रुग्रा मोरो इस प्रकार का रुग्रण अगर अट्यक आवस्था में में आपके पास आता है is दो क्या करना है तो उस वर्म स्राप ने क्यां है में हैं। 28 तो उनन्हें नहीं वहाँ रुग्ण आपके पास आता है तो उस गूरत से घुरत आपäंपесто रहेяс़ word कि एक तो आपको और एक तेन्हें को चोएय कि कि ज़रूरत नहीं है कि न समय आपके पास नहीं है उतना समय रुगन के पास नहीं है इसलिए आप विरेचन रव्य से सिद्ध गुर्थ करके उससे विरेचन दे सकते हो तो ऐसे विरेचन रव्य सिद्ध गुर्थ जो है वहीरेचनिक गुर्थ तो यह वहीरेचनिक गुर्थ का वर्णन चरका चरय में भी मिलता है देखिए इस अध्यमें श्लोक कर्मांगर 138, 139 नमबर 498 उनने ने खहां है तो जी बुटता जो है वो है रेहिशनिक बुर्था है तो तो डाइरेक्ली यूजू नहीं कर सकते हैं रुखन को वह रेचनिक गूरत कर सकते हो तो देखे ये स्नुहीपशीर का वर्लन की इस प्रकार से उनने किया है शीरत द्रोणं सुदाक्शीरं प्रस्तार्द सहितं ददी जातं विमत्यं तद युक्ता ति उरुत सिद्धं पिबेद गुर्दं तथा सिद्धं उर्द प्रस्तं पयस्त्याष्ट गुणे पिबेद स्नुक्शीर पलकल की इन ते उरुता शटपलेन च विल्मानाम गर्दोशानाम उदरानाम च शान्त ये देखे तो क्या करना है प्रस्ता अर्दम उर्द प्रस्त लेना है शिर दोडुक्द जो है वह एक द्रोण तैर करना है और उससे जातम दधी और उससे दही प्यार करना है तो एक द्रोण दुद एक द्रोण याने 1024 तोला याने लगबग देखिये लगबग 10 लिटर दुद हो गया तो इस 10 लिटर दुद में इसनों ही चेर कितना एड़ करना है अरधा प्रस्त याने लगबग 300 ml हो गया तो 10 लिटर दुद लेना है उसमें 300 ml स्वोहिक चेर एड़ करना है और इसका जातम दधी इसको दधी तैयर करना है तो दुद से जो दही बनाने की प्रक्रिया है उसी प्रक्रियार से उस 10 लिटर दुद में लगबग इस प्रकार से तो देखिए तो जातम दधी और प्रक्रिया करना है विमत्य युक्त्या त्यूर्ट सिद्धम तम गुर्थम पिवे उस धडी तैयर करने के बाद उस दधी से प्रक्रिया जो हमारी नैचरल प्रक्रिया जो है उससे उस ददी से नवनित वो नवनित से घुर्थ तयार करना है और बाद में यह जो गुर्त है वो तिवरुत्त कलक से सिद्ध करना है और वो विरेचन के लिए यूज करना है तो देखिए यह जो स्नुधिक शीर है वो किसले उस पर अगनी साउस्कार हुए है पृतना पृतनु उसे उसमें आया होता इसलिए इस साउसकार उनने यहाँ पर एड़ किये है तो इस प्रकार का स्नुहिक शीर आप यूज कर सकते हो, कौन सी आवस्ता में? रुप्षाना बहु आतानम जैसी कंडिशन है, लेकिन आत्य इक आवस्ता है, उसमें आप डारेक्टली इस प्रकार का वहीरे जनिक गुर्थ दे सकते हो. और निक्या ओवार मुझर ने कहा है, तथा सिद्धम गुर्थ प्रस्तम पलस्य आश्ट गुने पिबेद, स्मुक्षीर पलकलकेन, ति उरुता शिटपलेन च गुल्मानाम गर्दोशानाम उदरानाम चे शांते, तथा उसी प्रकार से स्मुक्षीर पलकलकेन, स्मुक्षीर जो है, वो एक पल, उसका कलक त्यार करके, ति उरुता शिटपलेन, ति उरुता जो है, वो शिटपलेन, और अश्टगोने पयसी, और आठ पट जो है, वो दूद लेकर उससे गुर्थ एक प्रस्त सिद्ध करना है, तो ये भी स्मुक्षीर है, तो ये अलग है, आप इसमे क्या है, आप डारेंट लिस में गुर्थ लेना है, तो ये देखिए, स्नुहिपशीर क्रमांग के एक, और स्नुहिपशीर क्रमांग के दो, ये दो प्रकार का वर्णन उन्होंने इस स्लोक क्रमांग के 139 और 140 में किया है, स्नुहिपशीर क्रमांग के एक में आपको क्या करन पर लेकिन नीचे उन्हें आपको कहा कि आपके पास इतना भी समय नहीं है आपके पास अंसाधन नहीं है तो क्या करो चलो जाने दो इसके लिए आप करो जाएं इसको प्रेजन के लिए यूज में पर सकते हो यह बी एक वही रेचनिक विर्त हो गया जो अतेक आउस्ता में आप तो इस प्रकार की गुर्द आप रुगन को दे सकते हो अगर अवस्ता नहीं है तो उपर बताई हुए चार प्रकार की गुर्द आप दे सकते हो और इस चार प्रकार की गुर्द आप देने के बाद रुगन को जब सुस्निक दावस्ता उत्पन्न होती है बलपराप्ती होती है और सबसे इंपोर्टन सस्त्रे दोशाष है इस प्रकार की आवस्ता उत्पन्न होती है तो उस रुगन को आप वीरेचन कलब दे सकते हो तो इस गुर्टोपान देते हैं समय गुर्टोपान अगर रुगण को चालू है तो उसका अनुपान किस प्रकार से रखना है उसका वर्णन देखिए श्लोक क्रमांक 142 में उन्हें किया है इन गुर्टो का अनुपान कौनसा कौनसा उना चाहिए गुर्टो प्रस्ताद पिबेद मात्रा तदुवत जटर शांत है एशाम चानुपिबेद पेयाम पयोवा स्वादुवा रसं गुर्टे जीर्णे विरिक तस्सू कोष्णम नागरम नागरेकाई ही शुरुतम पिबेद अंगू तदा पेया यूशं कोलत तकम तदा पिबेद रुप्शं त्रहम एवं तु एवं गुयोवा प्रदिवोजिता है तो का देके उनने एशाम चानुपिबेद एशाम चो एशाम चे यानि क्या इस प्रकार से वुर्टपान सेवन करने के बाद अनुख यानि उसके बाद क्या करना है? पेया स्वादुवा पयाहा पिए या फिर श्वाधु-पयाः मदूर द्रव्य citizen's दुग्द या फिर रसम वा पुबेद या फिर माूसर स का सेवन करना है तो घुटपान का अनुपान लेकिये उनों ने दिया घुटपान का अनुपान पया या फिर मदूर द्रव्य सिद्द दुग्द बुखदकप देना है और रसक मौसर सकत देना है गया वह वरणद किया है वत पित बाते शू यानि जो यह जो है वह कफ़ के लिए तुद के लिए पित जो है वह दुखद के लिए और मौसरस जो है वह तो आप परधन्यत्व के लिए अब इन गुर्तों का अनुन पान के संदुर्व में आप दे सकते हो. आगे उनने क्या निखा गुर्ते जीरने तो आपने गुर्तपान तो दे दिया. और ये गुर्टपान जिर्ण होने के बाद, जिर्ण आहर की जो लक्षणे हैं, उद्गार अशुद्धी उद्साहो, एक्सेटरा, एक्सेटरा, वो लक्षण उस रुग्ण में आप मिल रहे हैं, गुर्टे जिर्णे, तो क्या करना है, विरिक्ता हां तू, गल्पो योग देने के बाद, लोगनों को तो विरेचन के वेग आएंगे, तो वो विरेचन होने के बाद, क्या करना है, फिर संसर्जन क्रम का उनने, स्पेसिफिक संसर्जन क्रम का उनने वरण किया है, क्या कहा है उनने, नागर कई ही शुरुतम कोष्णम अंबु विबेद, पेजन करने के बाद जो संसर जन करम का पहला दिन है इस प्रकार से करना है और शडंग पानिया जो है जो रची किस्था में बताया हुआ तो उस प्रकार से आफ उसको प्रकार कर सकते हो बाद में उनने क्या क्या है तताहा पेयाम उसके बाद पेयाम कवलत तम युशम तुबेत तो पहले दिन आपको सुन्टी सिद्ध जलिधी रुगन को दिना है तताहा पेयाम दुसरे दिन पेया देनी है देखे दिका में उनने लिखा है दुटिये दिन से पेया युशम कवल इतकम तर्दिये दिवसे और तिसरे दिन समसर्जन करम का जो तिसरा दिन है उस तिसरे दिन कुलत युशे रुग्ण को दीना है जनरली संसरजन करम जब हम संशोदन के बाद देते हैं तो उसमें मुद्गयुश या फिर यवागू या फिर असंसकूरत माउसरस इस प्रकार से हम योजना करते हैं यहाँ पे उस संसरजन करम जो ट्रेडिशनल है उससे अलग प्रकार का विचार दिया है यह एक स्पेसिफिक संसरजन करम उन्होंने बताया है जो केवल उदर रुग्ण में अफ्लिकेबल है कि जब आप उदर रुग्ण में जो रुक्षाना मभू आताना मैसी आवस्ता है उसमें स्नूस्निक्द रुग्ण होने के बाद जब आप विरेचन कल्प दोगे तो यह विरेचन देने के बाद रुग्ण को इसकिस प्रकार का संसरजन करम करना है पहले दिन शुंकी सिद्ध जल्प पे रुग्ण को रखना है दूसरे दिन रुग्ण को पेया देनी है तिसरे दिन कौलत्तम युशं पुलत्त युशे रुग्ण को देना है प्रति अबस्ता है उसके बाद अबने वीरेचन किया घुर्त से ही और इसके बाद इसे रुक्षता उत्पन्द होने के का तारण एवं रुप्षा तो प्रति पोजिता हा प्रति पोजिता हा रुपन को बोजन करने के बाद चाक लिखा उनने खुल्यों और अधिक दिन तक पिबेत को रुपन को सेवन करना है यानि क्या रुपन को बलब्राप्ती संसरिजन करम की बाद तीन दिन के बाद हो गई प्रतिंपोजिन कर लिया तो तो तीन दीन संसरजन करने के बाद अगेन। को वुन्पत करना है भुवाद पे जब इसकोफेंस कि पहले आप ने रुक्षपरद्न केिशन है तो आपने पहले किया उसको गुर्टपान दिया तो गुर्टपान के बाद विरेचन दिया विरेचन के बाद तीन दिन आपने संसरेचन क्रम किया उसके बाद आपने रुपन को भोजन दिया और उसके बाद फिर से वो विरेचन कल पदिया कि आपेंगर कि से अप्रकार से अनुपूर्विया जब श करमा से सरुदी करना चाहिए ऐसका utilization करना चाहिए तो देखिए तो ये जो विशय जो है ये जो रुक्षप्रतान condition जो है तो इस रुक्षप्रतान condition में ये संसर्चन के बाद संसर्चन करम भी specific है तीन दिन का उसके बाद लगुआ हार भी देना है और लगो आर्ट से वनखीक करने के बाद फिर से एक बार विरेजिन कलब देना है, फिर से तीन दिन का समस्यूजन करम, फिर से प्रति बोजल, फिर से एक बार विरेजिन कलब, तो यह साइकल रिपीट करनी जानी है, रुगन का 2 अपकल कितना है, यह देखते हुए, तो इस गुर्टापान की जो विरेजन्स ने अहा है उसके फलशुरती श्लोक करमांक 144 और 145 में उनने बताई है गुर्तानी एत्तानी सिद्धानी विदद्यात कुशलो विशक गुल्मानम गर्दोशानाम उदरानाम चे शांतये पीलू कलक उपस्धाना गुर्ताम आना अअ अभे दनू गुल्मक नम निलिनी सर्मीश ने हमा मिश्रकम चे वे ई millimeters ने जो गुर्टानी यतान सिद्धानि तो इस प्रकार से गुर्टा जो आपस्ध करके देते हो और खुशलो विशक उशलो सिद्ध भी हैता है गुलमा नाम गरदोशा नाम उद्दरा नाम जए शांत है वो गुलमा गरदोशा रुदर की शांती करता है उसी प्रकार करता है और यह कोँसे कोँसे सने हैं वी रिचनिक कल्प है वो भी चरका चरफी न बता जा पिलू कलको बॉकसित दमबा तो पीलुकल का सिद्ध गुर्थ भी है वो आनाहा पेदन के लिए आनाहा प्रदान पंटी चनागर है तो उसमें आप दे सकते हो गुलमग नम निली नी सरफी नाम का जो गुर्थ है वो गुलमचिक समया है उसका भी यूटिलाइजेशन आप वहरेचनिक गुर्थ के लिए क पर सकते हो या फिर मिश्रक उस्थ निया नाम का कलप वह भी आप वहरेचनिक गुर्थ इस संधर्भ में इस आत्तीक आवस्ता में भी आप प्रुबन को दे सकते हो तो इसी प्रकार से इन्होंने वहरेचनिक गुर्थ हो यहाँ पे किया है तो देखिए अब तक हमने क्या की प्रधान उपक्रम कोंसा है नित्व लेचन ये तो उसमें अगर अत्यक आवस्ता नहीं है तो उसमें रुबन को दीपनी गुर्टों देने हैं और दीपनी गुर्टों के बाद रुगन को पश्याद वीरेचन योग देने हैं। कलब फिर से एक बार उगन को तीन दिन का संसर जन ग्रम एससी साइकल जो है वो रिपीट करते जाने हैं इस प्रकार से यहाद तक गुर्त का और वे रेचने गुर्ट का वर्णन तो दर केंगे संदर्व में आता है वो हमने देखा है इसके आगे का जो विशय है हम अगली बा इसके यहादग क्या व्याद टनिया वाद कि लिए तक च्राण गरूब देखा है वे तक भीए झाल झाल